गुड मॉर्निंग बच्चों। देखो बच्चों, आज की अपनी जो क्लास है, इस क्लास में अपने बोर्ड एग्जाम 2024 को ध्यान में रखते हुए अपने इतिहास का जो बारहवां और अंतिम चैप्टर है, ठीक है, संविधान का निर्माण, इस चैप्टर के भैया अपने बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से बनने वाले इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है या महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन है उनकी चर्चा करेंगे। देखो भैया, ये अपने इतिहास का अंतिम चैप्टर है। कहने का मतलब है कि अब मैं आपको जितने भी चैप्टर है उन सभी चैप्टर के एक एक अंक वाले क्वेश्चन करा चुका हूं जो बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। एक एक अंक वाले क्वेश्चन का आज है अपने अंतिम वीडियो है। इसके बाद में अपने जो तीन तीन और चार चार नंबर के क्वेश्चन आते हैं उन <clears throat> विषयों पर या उन क्वेश्चनों के ऊपर अपने चर्चा करेंगे। तो देखो, आज की अपनी इस क्लास में भी आपने बारहवें चैप्टर पर चर्चा कर रहे हैं। पहले अपने थोड़ा सा ब्लू प्रिंट देख लेते हैं। देखो, इस साल का जो ब्लू प्रिंट है भैया, इस ब्लू प्रिंट के अकॉर्डिंग इस चैप्टर से तीन क्वेश्चन आएंगे, जिनमें दो क्वेश्चन तो होंगे आपके एक एक नंबर के और एक क्वेश्चन होगा आपके चार नंबर का। इसकी चर्चा अपने अलग से एक वीडियो में करेंगे चार नंबर वाले क्वेश्चन की। आज अपने चर्चा किनकी करेंगे, एक एक अंक वाले क्वेश्चनों की। क्लियर है? अब देखो, यहाँ पर अपने इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ मैं बच्चों से कह दूं कि जो भी वीडियो मैं डाल रहा हूं उन वीडियो को आप पूरा देखो। ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इसमें आप ही का प्रॉफिट है, क्योंकि एक क्वेश्चन के साथ में भैया मेरा शुरू से ये रिकॉर्ड रहा है कि मैं तीन से चार क्वेश्चन आपको और तैयार करवाता हूं। एग्जाम्पल के तौर पे देखो, जैसे अपना पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन क्या है, अपने भारत का संविधान कब अस्तित्व में आया था। अब ये इजी सा क्वेश्चन है, सबको पता है भैया भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को अस्तित्व में आया था। ठीक है, या आपको पूछ ले कि भारत का संविधान कब लागू हुआ था, तो भी 26 जनवरी 1950 को। अगर ये पूछ ले भैया भारत का संविधान कब बना था, तो अपने को क्या करना है, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ध्यान रखना है, अपने भारत का संविधान जो है वो विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान है। ठीक है, इसको बनने में दो वर्ष ग्यारह माह और अट्ठारह दिन का समय लगा था। टोटल ग्यारह सत्र हुए थे और एक सौ पैंसठ के लगभग क्या हुई थी, बैठकें हुई थी। ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन कितना है, एक है, लेकिन एक क्वेश्चन के साथ में मैंने आपको कितने क्वेश्चन तैयार करवा दिए, तीन से चार क्वेश्चन और भी तैयार करवा दिए। इसलिए मैं कहता हूँ कि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ, हो सके जहाँ तक कोशिश करो उसको आप पूरा देखो और जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ इन क्वेश्चनों को आप ज़रूर से तैयार करो। ओके भैया, नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया अपने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव पढ़ा गया था। उद्देश्य प्रस्ताव कब पढ़ा गया था? पहला ऑप्शन है 11 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, फिर ऑप्शन नीचे है 13 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, फिर 11 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास, फिर 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास। तो देखो भैया संविधान सभा में जो उद्देश्य प्रस्ताव था वो पढ़ा गया था 13 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। अब आपको पूछ ले साहब किसने पढ़ा था, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। आपको पूछ ले संविधान में ये उद्देश्य प्रस्ताव है क्या, तो भैया उद्देश्य प्रस्ताव जो है वो संविधान के जो आदर्श है उनकी एक क्या है, रूपरेखा है। संविधान के आदर्शों की एक रूपरेखा इसमें प्रस्तुत की गई थी, जिसमें भारत को एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य घोषित किया गया था। <clears throat> क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं भैया अपने, बड़ा इजी सा क्वेश्चन है अपने कि किसने कहा कि देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी भाषा भारत की राजकीय भाषा होगी। यह कथन किसका है भैया? तो यह कथन कहा था अपने भाषा समिति ने। इन्होंने कहा था कि देखो कि अपने जो देवनागरी लिपि में जो लिखी हिंदी भाषा है वही भारत की क्या होगी, राजकीय भाषा होगी। लेकिन साथ ही साथ इन्होंने यह भी कहा था कि पहले पंद्रह वर्ष तक जो है वो राष्ट्रीय कार्यों में अंग्रेजी का प्रयोग भी जारी रहेगा। ठीक है, तथा भारतीय संघ के प्रत्येक राज्य को एक क्षेत्रीय भाषा चुनने का अधिकार भी दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं भैया, क्वेश्चन नंबर चार। चौथा क्वेश्चन बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में आता है अपने कि संविधान सभा में कुल कितने सदस्य थे। भैया अपने जो संविधान सभा थी उसमें सदस्यों की संख्या कितनी थी, तो सदस्य जो थे उनकी संख्या कितनी थी, तीन सौ थी, ध्यान रखना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया संविधान सभा में त्रिगुट कौन थे। देखो ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, या तो आपको सीधा पूछ ले कि संविधान सभा के कोई तीन महत्वपूर्ण सदस्यों के नाम लिखे, अगर त्रिगुट आ जाए, त्रिगुट, ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत बार आता है, त्रिगुट कौन थे, तो देखो पहले तो थे अपने पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, दूसरे थे अपने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, और तीसरे थे भैया अपने सरदार वल्लभ भाई पटेल। इन्हें संविधान सभा में त्रिगुट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है संविधान सभा में कुल कितने सत्र और बैठकें हुई थी। यह भी मैं पहले क्वेश्चन में आपको बता चुका हूं कि टोटल ग्यारह तो सत्र हुए थे और बैठकें जो हुई थी वो हुई थी भैया अपने एक सौ पैंसठ दिन। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो एक बार क्वेश्चन आया था कि भारतीय संविधान को कब सूत्रबद्ध किया गया था, तो यह भी आपको ध्यान रखना है भैया नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस से लेकर छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास।
तभी तो ये ना अपने दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि अंग्रेज तो चले गए पर जाते जाते शरारत का बीज बो गए, यह कथन किसका है? अंग्रेज तो चले गए पर जाते जाते शरारत का बीज बो गए, यह कथन किसका है, यह किसने कहा था? तो यह कहा था भैया अपने सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं भैया, क्वेश्चन नंबर आठ। आठवां क्वेश्चन है, अपने संविधान सभा में वर्णित कोई दो मूल अधिकारों के नाम बताइए। मतलब ऐसे कोई दो मूल अधिकार बताने हैं जिनका उल्लेख अपने संविधान सभा में भी हो चुका है, संविधान सभा में उनका वर्णन किया जा चुका है। तो देखो पहला तो है अपने भैया धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, कि प्रत्येक व्यक्ति को अपना धर्म चुनने की क्या है, स्वतंत्रता है। और दूसरा हो गया भैया समानता का अधिकार, मतलब किसी भी व्यक्ति के साथ धर्म, जाति, लिंग, संप्रदाय के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा, सभी व्यक्ति क्या है, समान है। ओके, नेक्स्ट बिंदु पे बात करते हैं भैया। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने भारतीय संविधान के किन्हीं दो बिंदुओं पर लगभग सभी की सहमति थी। मतलब जब भारत का संविधान बन रहा था भैया उस समय दो ऐसे पॉइंट थे जिनके ऊपर सभी व्यक्ति क्या थे, सहमत थे, मतलब किसी प्रकार का कोई मनमुटाव नहीं था। तो वो कौन से थे? पहला तो था भैया वयस्क मताधिकार के आधार पर चुनाव, ठीक है, और दूसरा था भैया धर्मनिरपेक्षता। इन दो बिंदुओं के ऊपर उस समय सभी व्यक्ति क्या थे, सहमत थे। क्लियर है। दसवां क्वेश्चन है भैया, भारत के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? भारत के संवैधानिक सलाहकार थे भैया B N Rao, B N Rao. Next question की बात करते हैं भैया, अपने संविधान के मसौदे में कुल कितनी सूचियां बनाई गई थी? देखो भैया अपने संविधान के मसौदे में टोटल तीन सूचियां बनाई गई थी। पहली सूची का नाम था केंद्र सूची, दूसरी सूची का नाम था भैया राज्य सूची, और तीसरी सूची का नाम था समवर्ती सूची। इनमें अलग-अलग विषय डाल दिए गए थे, ठीक है। अब जैसे मान लो आपको पूछ ले कि केंद्र सूची के विषय जो है वो कौन सी सरकार के अधीन होते हैं, तो ध्यान रखना वो किसके अधीन होते हैं, केंद्र सरकार के होते हैं। राज्य सूची के होते हैं वो राज्य सरकार के अधीन होते हैं। समवर्ती सूची के जो होते हैं वो दोनों के अंडर में होते हैं। लेकिन जब भी कोई डिसीजन पे किसी प्रकार का मनमुटाव हो जाए तो किसका निर्णय मान्य होता है, केंद्र सरकार का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं भैया, क्वेश्चन नंबर बारह, हिंदुस्तानी भाषा के प्रश्न पर महात्मा गांधी को क्या लगता था?
ठीक है, या इस क्वेश्चन को देखो एक बार ऐसे भी पूछा था कि हिंदुस्तानी भाषा के विषय में महात्मा गांधी ने क्या कहा था, या गांधी जी ने इस बात पर बल क्यों दिया कि भारत की राष्ट्रीय भाषा हिंदुस्तानी होनी चाहिए। कैसे भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ध्यान रखना। तो भैया हिंदुस्तानी भाषा को लेकर गांधी जी ने इसलिए बल दिया, या गांधी जी ने यह कहा कि हिंदुस्तानी भाषा जो है, ठीक है, वो भारत के विभिन्न समुदायों के मध्य संचार की एक कैसी भाषा हो सकती है, आदर्श भाषा हो सकती है। इसलिए गांधी जी ने बल दिया था, इसलिए गांधी जी ने इसके ऊपर जोर दिया था कि हिंदुस्तानी भाषा जो है वो विविध समुदायों के मध्य संचार की क्या हो सकती है, एक आदर्श, एक अच्छी भाषा हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरहवां क्वेश्चन, भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? बड़ा इजी सा क्वेश्चन है, इसका आंसर मैं नहीं बताऊंगा आपको, ठीक है। इसका आंसर आपको मुझे कमेंट करना है कि सर इसका आंसर ये होगा, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत बार अपने पढ़ चुके हैं, छठवीं क्लास से आप पढ़ते आ रहे हो। इसका आंसर आपको देना है मुझे कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा करते हैं भैया, अनुच्छेद 356 क्या है? देखो अपने तीन अनुच्छेद है, एक तो है 352, एक है भैया 354, ये सॉरी एक 356 और एक है 360, ये अनुच्छेद है। अब यहाँ पर इसने पूछा है अनुच्छेद 356 क्या है। देखो इस अनुच्छेद के द्वारा भैया अपने जो राज्य का राज्यपाल होता है, इस राज्यपाल की सिफारिश पर, ठीक है, राज्यपाल की सिफारिश पर केंद्र सरकार राज्य सरकार के समस्त अधिकार अपने हाथ में ले लेती है। समझ रहे हो, मतलब राज्यपाल ये कह दे कि राज्य में प्रशासनिक व्यवस्था या शासन व्यवस्था सही ढंग से नहीं चल रही है, तो केंद्र सरकार क्या करती है, उस राज्य के समस्त अधिकार जो है वो अपने हाथों में ले लेती है। और इसका उल्लेख जो है वो अपने संविधान के कौन से अनुच्छेद में है, अनुच्छेद 356 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अंतिम क्वेश्चन है भैया। क्वेश्चन है, फर्तक चुनाव एक ऐसा विषय है जो हमारे देश की पूरी राजनीति में समा चुका है, संविधान सभा में यह कथन किसने कहा था? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है कि फर्तक चुनाव मतलब अलग से चुनाव, अपने <clears throat> भीमराव अंबेडकर के समय ये हुआ था, इस प्रकार की बात है कि फर्तक चुनाव की उनको एस सी एस टी को, दलितों को अलग से सीटें दी जाए, इस प्रकार से कि फर्तक चुनाव एक ऐसा विषय जो हमारे देश की पूरी राजनीति में समा चुका है, संविधान सभा में यह कथन किसने कहा था? यह कथन कहा था भैया सरदार वल्लभ भाई पटेल ने।
ठीक है, एक क्वेश्चन और ध्यान रखना भैया, देखो इसी क्वेश्चन को देख के मुझे याद आया है कि किसको ऐसा लगता है कि पृथक निर्वाचिका आत्मघाती साबित होगी क्योंकि इससे अल्पसंख्यक बहुसंख्यक से कट जाएंगे। इस प्रकार का भी एक क्वेश्चन आता है और यह कथन कहा था भैया बेगम एजाज रसूल ने। ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ओके भैया, तो ये थे अपने इतिहास का जो अंतिम चैप्टर है, बारहवां चैप्टर भारतीय संविधान। इस चैप्टर के बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से बनने वाले एक एक अंक के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। अब इस चैप्टर से भैया एक चार नंबर का क्वेश्चन और आएगा जिसकी चर्चा अपने एक अलग से वीडियो के माध्यम से करेंगे। ओके भैया, दैट्स ऑल।